यारा के बाद रुदिक रोशन की वर्टू में इस्तरी की हुई एंट्रेज खास दीक्विंस में जूनियर एंटियार के संग मचाईं की बवाल साल 2024 की तरह ही 2025 में भी बॉलिवुड की फिल्मों के साथ पूरा पैक्ड रहने की तैयारी हो चुकी है रामाइन से लेकर सिकंदर, टॉक्सिक और भूट बंगला सहित कई बड़े बजट की फिल्म सिनमा घरों में धमाल मचाने वाली है हालाकि इन सब के बीच अगर फैंस को किसी फिल्म का बीस सब भी से इंतिसार है तो वो है वार टू ये श्राज बैनर तले बनी साल 2019 में रिलीज हुई फिल्म वार सुपर हिट साबित हुई थी मुवी में रितिक रोशन के साथ डागे श्रॉफ लीड रोल में नजर आई थे वही छे साल बाद रिलीज होने वाली वार टू में रितिक रोशन के साथ पहली बार जूनियर एंटियार को लेकर पहले से ही फैंस में वेता भी थी अभी स्पेस अपरिकों मेकर्स ने और जादा बढ़ा दिया है रिपोर्ट्स की माने तो जूनियर एंटियार और रितिक रोशन के इस फिल्म को जल्दी ही इस तरी भी जॉइन करने वाली है साल 2024 में श्रद्ध कपूर ने इस तरी के साथ बॉक्स ओफिस पर बड़ा धमागा किया उनकी फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल 739.40 करोर का कलेक्शन किया वह अमर्फ वाशिक के डिरेक्शन में बनी फिल्म की सकस्स का फायदा श्रद्ध कपूर को सोशल मेडिया पर काफी साधा मिला और उन्हें प्रियंका चोपड़ा को फॉल्वर्स की मामले में पीछे छोड़ दिया इस तरी टू की सकस्स ने उन्हें प्रिडियोसर्स और डिरेक्टर्स के लिस्ट में टॉप पर ला दिया और वो सबकी चहेती इस्तरी बन चुकी है और इसलिए अब उनके हाथ में वार टू जैसा बड़ा प्राजेक्ट लगा है रिपोर्ट्स की माने तो रितिक रोशन और जूनियर एंटियार स्टारर के बीच फलमाए जाने वाले डांस में अब इश्रद्धाकपूर की भी एंट्री हो गई है वो वार टू में एक स्पेशल आइटम नंबर के साथ होटनेस का तड़का लगाती हुई नजराएंगी इश्राज की तरफ से इश्रद्धाकपूर के वार टू में होने को लेकर अभी तक कोई ओफिशल इंफोर्मेशन नहीं है